स्वागत है आपका आपके अपने चैनल edushala में। इस वीडियो में हम लोग घटना चक्र संक्षिप्त सामान्य ज्ञान की सीरीज में विश्व का भूगोल देखेंगे और इसमें भारतीय राज्य व्यवस्था, भारत का भूगोल, भारतीय इतिहास, खेल से संबंधित सामान्य विज्ञान, ये सभी कंप्लीट किया जा चुका है, तो आप लोग प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो चलिए इसको देखते हैं। चलिए तो आज के कोट से स्टार्ट करते हैं। राह संघर्ष की जो चलता है वही संसार को बदलता है, और जिसने रातों से है जंग जीती, सुबह सूर्य बनकर वही चमकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं विश्व का भूगोल। जियोग्राफी शब्द का प्रथम प्रयोग यूनानी विद्वान इरेटोस्थनीज के द्वारा किया गया है। इरेटोस्थनीज को व्यवस्थित भूगोल का पिता माना जाता है। भूगोल का जनक किसे माना जाता है? हिकैटियस को माना जाता है। विश्व का भूगोल में सबसे पहले हम लोग देखेंगे ब्रह्मांड। सूक्ष्मतम अणुओं से लेकर विशाल मंदाकिनियों तक खगोलीय पिंड के सम्मिलित स्वरूप को ब्रह्मांड कहा जाता है। निकोलस कॉपरनिकस ने सर्वप्रथम यह मत अभिव्यक्त किया था कि ब्रह्मांड के केंद्र में सूर्य है, न कि पृथ्वी। कॉपरनिकस को आधुनिक खगोल विज्ञान का जनक माना जाता है। महाविस्फोट सिद्धांत का प्रतिपादन 1927 में जॉर्ज लेमंत्रे ने किया था और बाद में रॉबर्ट वेगनर ने 1967 में इसकी व्याख्या की थी। महाविस्फोट सिद्धांत के अनुसार ब्रह्मांड की उत्पत्ति के सभी पदार्थ प्रारंभ में पिंड की अवस्था में थे, जिसका आयतन अत्यंत सूक्ष्म और तापमान घनत्व जो था अत्य-, अत्यधिक था। अत्यधिक संकेंद्रण के कारण इस पिंड में विस्फोट हो जाता है, जिसके कारण पदार्थों का बिखराव हो जाता है और उनसे अनेक ब्रह्मांडीय पिंडों का निर्माण होता है और तभी से ब्रह्मांड का निरंतर विस्तार हो रहा है। सौरमंडल सूर्य के चारों ओर अपनी कक्षा में चक्कर लगाने वाले तथा सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होने वाले ग्रहों, उपग्रहों, क्षुद्र ग्रहों, धूमकेतुओं, उल्काओं आदि पिंडों का समूह जो होता है वो सौरमंडल कहलाता है। हमारा सौरमंडल जिसमें स्थित है उसे मंदाकिनी या आकाशगंगा या दुग्ध मेखला कहते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम लोग सूर्य देखेंगे। सूर्य सौरमंडल के केंद्र में स्थित है। इसकी आयु लगभग 4.6 अरब वर्ष है। सूर्य पृथ्वी से लगभग 13 गुना बड़ा है। पृथ्वी को सूर्यातप का मात्र 2 अरबवां भाग प्राप्त होता है। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में लगभग 8 मिनट 19 सेकंड का समय लगता है।
ये चार सौ निन्यानवे सेकेंड है, ठीक है। सूर्य की समस्त ऊर्जा का स्रोत क्या है? नाभिकीय संलयन है। अब देखते हैं सौर मंडल के पिंड। वर्तमान में कुल आठ ग्रह हैं। सूर्य से दूरी के आधार पर ग्रहों का क्रम देख लीजिए। बुध है पहले, फिर शुक्र है, फिर पृथ्वी है, तीसरे स्थान पे पृथ्वी है, फिर मंगल है, बृहस्पति है, शनि है, अरुण है और वरुण है। आकार के आधार पर देखें अवरोही क्रम में तो सबसे बड़ा है बृहस्पति, फिर शनि है, फिर अरुण है, फिर वरुण और पृथ्वी पांचवें नंबर पे है, शुक्र, फिर मंगल और बुध है। सूर्य ग्रहण तब होता है जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाता है तो सूर्य ग्रहण होता है, जिससे सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक नहीं पहुंच पाता और सूर्य ग्रहण प्रतिपदा या अमावस्या को ही होता है। बुध क्या है? मरकरी। मरकरी के बारे में देखते हैं। यह सूर्य के सर्वाधिक निकट स्थित ग्रह है। इसे सूर्य को परिक्रमा करने में लगभग अट्ठासी पृथ्वी दिवस लगता है। यह सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह है जिसके पास कोई उपग्रह नहीं है। अब शुक्र देखेंगे, वीनस। शुक्र सर्वाधिक चमकीला ग्रह है। शुक्र पृथ्वी के सबसे नजदीक तथा सर्वाधिक गर्म ग्रह है। शुक्र को भोर का तारा और सायं का तारा कहा जाता है। शुक्र को पृथ्वी की बहन भी कहा जाता है क्योंकि ये घनत्व, आकार और व्यास में पृथ्वी के समान है। शुक्र का भी कोई उपग्रह नहीं है, तो बुध और शुक्र के कोई उपग्रह नहीं है। अब पृथ्वी के बारे में देखते हैं। पृथ्वी सौर मंडल का एकमात्र ज्ञात ग्रह है जिस पर जीवन है। पृथ्वी को जल की उपस्थिति के कारण नीला ग्रह भी कहा जाता है। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह कौन सा है? चंद्रमा। पृथ्वी अपने कच्च अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री अंश झुकी हुई है। पृथ्वी तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड में अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करती है। इसी गति को घूर्णन गति या दैनिक गति कहते हैं। अब पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूमने को घूर्णन या परिभ्रमण कहते हैं और इसी के कारण जो दिन रात होता है ये पृथ्वी के घूर्णन या परिभ्रमण के कारण होता है। पृथ्वी को सूर्य की एक परिक्रमा पूरी करने में तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे नौ minute nine point five one second या तीन सौ पैंसठ पॉइंट पच्चीस दिन का समय लगता है और इसे पृथ्वी की परिक्रमण गति कहते हैं। पृथ्वी सूर्य से निकटतम दूरी पर चार जनवरी की निकटतम स्थिति को होती है। इस स्थिति को क्या कहते हैं? उपसौर या पेरीहिलियन कहते हैं, ठीक है। दो हज़ार इक्कीस में ये दो जनवरी को हुआ था। अब आगे देखते हैं। पृथ्वी सूर्य से सर्वाधिक दूरी पर समानतर चार जुलाई की निकटतम तिथि को होती है और इस स्थिति को अपहीलियन कहते हैं या अपसौर कहते हैं।
और ये 2021 में 5 जुलाई को हुआ था। 21 मार्च और 23 मार्च, सॉरी 21 मार्च और 23 सितंबर को पृथ्वी के दोनों गोलार्धों में दिन एवं रात बराबर होते हैं। पृथ्वी के उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन 21 या 22 जून को होता है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन 22 दिसंबर को होता है। मंगल देख लीजिए, अब मंगल ग्रह को लाल ग्रह भी कहते हैं। आयरन ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण यह लाल दिखाई पड़ता है। मंगल के दो उपग्रह हैं, फोबोस और डिमोस, दो उपग्रह हैं। बृहस्पति देखते हैं, बृहस्पति सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है और इसका उपग्रह गैनीमीड सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है। शनि, शनि सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। शनि के चारों ओर वलय पाए जाते हैं जिनकी संख्या सात है। शनि ग्रह के उपग्रहों की संख्या बयासी है और शनि का सबसे बड़ा सबसे बड़ा उपग्रह टाइटन सौर मंडल का भी दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह है। अरुण अरुण ग्रह की खोज विलियम हर्शेल ने सत्रह सौ इक्यासी में किया था। अरुण ग्रह सूर्योदय पश्चिम दिशा में एवं सूर्यास्त जो है पूर्व दिशा में होता है। वरुण के बारे में अब देखते हैं नेपच्यून, यह सूर्य से सर्वाधिक दूरी पर स्थित है। वरुण की खोज जर्मन खगोलविद जोहान गाले ने किया था 1846 में। वरुण का सबसे बड़ा उपग्रह ट्रिटॉन है। बौने ग्रह यम की खोज 1930 में क्लाउड टॉम्बैक ने किया था। सेरेस, होमिया, मेकमेक और इरिस भी बौने ग्रह हैं। चंद्रमा पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है। जब सूर्य एवं चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है तो चंद्र ग्रहण होता है। चंद्र ग्रहण सदैव पूर्णिमा को होता है, फुल मून को होता है। अब सौर मंडल के अन्य पिंड देख लीजिए। क्षुद्र ग्रह पृथ्वी और मंगल ग्रह के मध्य अधिकांश क्षुद्र ग्रह स्थित होते हैं, तो छोटे छोटे ये ग्रह को क्षुद्र ग्रह कहा जाता है। ये सूर्य की परिक्रमा करते हैं। क्षुद्र ग्रहों के पृथ्वी से टकराने पर पृथ्वी की सतह पर विशाल गर्त का निर्माण हो जाता है। धूमकेतु, धूमकेतु सौरमंडलीय निकाय हैं जो पत्थर, धूल, बर्फ, गैस के बने हुए छोटे छोटे खंड होते हैं। धूमकेतुओं की पूंछ हमेशा सूर्य की विपरीत दिशा में होती है। धूमकेतुओं को पुच्छल तारा भी कहा जाता है। अब हम लोग देखेंगे अक्ष, अक्षांश, लैटिट्यूड। पृथ्वी के ग्लोब पर विषुवत वृत्त से उत्तर या दक्षिण में स्थित किसी स्थान की कोणीय दूरी को अक्षांश कहते हैं। ठीक है, ये देख लीजिए।
यहाँ उत्तरी ध्रुव है, यहाँ नीचे दक्षिणी ध्रुव हो जाएगा और ये जीरो डिग्री है भूमध्य रेखा और ये साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में कर्क रेखा है और साढ़े छियासठ डिग्री नॉर्थ आर्कटिक वृत्त है और साढ़े तेईस डिग्री जब साउथ जाएंगे तो मकर रेखा होगा और साढ़े छियासठ डिग्री साउथ में अंटार्कटिक वृत्त होगा और नीचे दक्षिणी ध्रुव है नाइन्टी डिग्री। अब विषुवत रेखा के बारे में देख लीजिए। पृथ्वी के ग्लोब पर शून्य अंश के अक्षांश जो होते हैं उसे विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा कहा जाता है। दो अक्षांश रेखाओं के बीच की जो लगभग दूरी होती है वो 111 किलोमीटर होती है। देशांतर रेखाएं, उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाने वाली काल्पनिक रेखाएं देशांतर रेखाएं कहलाती हैं। शून्य डिग्री देशांतर रेखा को ग्रीनविच रेखा या प्रधान मध्याह्न रेखा कहा जाता है। ग्रीनविच रेखा जीरो डिग्री देशांतर के ठीक विपरीत में 180 डिग्री देशांतर रेखा होती है, जिसे अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के नाम से जाना जाता है। सामान्यतः एक डिग्री देशांतर पर चार मिनट का अंतर होता है। कर्क रेखा विषुवत रेखा के उत्तर की ओर तेईस पॉइंट पाँच डिग्री अक्षांश को कर्क रेखा कहते हैं। मकर रेखा विषुवत रेखा के दक्षिण की ओर साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश को मकर रेखा कहते हैं। शून्य अक्षांश और शून्य देशांतर रेखाएं आपस में एक दूसरे को अटलांटिक महासागर में काटती हैं। विषुवत रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा तीनों अफ्रीका महाद्वीप से गुजरती हैं। पृथ्वी की आंतरिक संरचना आप देख लेते हैं। भूकंपीय तरंगों के आधार पर पृथ्वी को तीन परतों में बांटा गया है: भूपर्पटी, क्रस्ट, मेंटल और केंद्रीय भाग कोर। इनको भूपर्पटी के बारे में देख लेते हैं। यह पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत है। इसका निर्माण जो है बेसाल्ट चट्टान से हुआ है और इसे सियाल परत भी कहते हैं। सियाल क्षेत्र में सिलिका और एल्युमिनियम की प्रधानता रहती है। अब मेंटल देखेंगे, यह पृथ्वी की मध्य परत है। इसकी मोटाई जो है लगभग उनतीस सौ किलोमीटर है और इसका निर्माण बेसाल्ट चट्टानों से हुआ है। आगे देखते हैं, इसे सीमा परत भी कहा जाता है। सीमा क्षेत्र में सिलिका तथा मैग्नीशियम की प्रधाना प्रधानता रहती है। ठीक है, अब केंद्रीय भाग या कोर देखते हैं। पृथ्वी का केंद्रीय भाग निकेल तथा फेरियम से बना होता है और पृथ्वी का औसत घनत्व 5.5 ग्राम पर घन सेंटीमीटर है। पृथ्वी के नीचे जाने पर प्रति 32 मीटर की गहराई पर एक डिग्री सेल्सियस बढ़ता जाता है। पृथ्वी के बाह्य सतह को निम्न भागों में बांटा जाता है: स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल और जैवमंडल।
स्थल मंडल, पृथ्वी की संपूर्ण बाह्य परत को स्थल मंडल कहा जाता है। स्थल मंडल की अधिकतम ऊंचाई जो है माउंट एवरेस्ट 8848 मीटर तथा अधिकतम गहराई देखें तो मेरियाना गर्त 11033 मीटर है। पृथ्वी के धरातल पर लगभग 70.8 परसेंट भाग पर जल है और 29.2 परसेंट भाग पे स्थल विस्तार है। अब देखेंगे चट्टान के बारे में। पृथ्वी की बाह्य परत पर मिलने वाले कठोर पदार्थों को शैल या चट्टान कहते हैं। चट्टान को उत्पत्ति के आधार पर तीन भागों में आग्नेय शैल, अवसादी चट्टान और रूपांतरित चट्टान में बांटा गया है। आग्नेय शैल क्या है? मैग्मा तथा लावा के जमने से आग्नेय शैल का निर्माण होता है। आग्नेय चट्टान को प्राथमिक शैल भी कहते हैं। Basalt, granite, pegmatite, diorite, gabbro आदि जो चट्टानें हैं वो आग्नेय चट्टानें हैं। अवसादी शैल देख लीजिए, इनका निर्माण शैलों के क्षरण से प्राप्त अवसादों के लगातार जमा होने होते रहने से परतों के रूप में होता है। अवसादी शैल परतदार होती हैं। अवसादी शैलों में वनस्पति और जीव जंतुओं का जीवाश्म पाया जाता है। अवसादी शैलों में खनिज तेल भी पाया जाता है। बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, नमक की चट्टान आदि अवसादी शैल के उदाहरण हैं। अब देखते हैं रूपांतरित शैल। रासायनिक क्रियाओं, ताप, दाब आदि के कारण आग्नेय एवं अवसादी शैलों के स्वरूप में परिवर्तन हो जाता है, जिसे रूपांतरित या कायांतरित शैल कहा जाता है। स्लेट, शिस्ट, संगमरमर, क्वार्टजाइट, फाइलाइट, नीस रूपांतरित शैलों के उदाहरण हैं। देखिए ज्वालामुखी। ज्वालामुखी धरातल पर स्थित प्राकृतिक छिद्र है जिससे पृथ्वी के अंदर से मैग्मा, राख, जलवाष्प तथा अन्य गैसें बाहर निकलती हैं। ज्वालामुखी विस्फोट से निकलने वाली गैसों में जलवाष्प सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। ज्वालामुखी उद्गार के समय भूगर्भ में स्थित तरल पदार्थ को मैग्मा कहते हैं। एंडीज पर्वतमाला पर स्थित एकांकागुआ ज्वालामुखी विश्व का सबसे ऊंचाई पर स्थित मृत ज्वालामुखी पर्वत है। इसकी ऊंचाई कितनी है? छः हजार नौ सौ बासठ मीटर है। अब सक्रिय ज्वालामुखी देखिए, सक्रिय ज्वालामुखी वह ज्वालामुखी है जिनसे अक्सर उदार उद्गार होता रहता है, ठीक है, अक्सर जो होता है इसमें उद्गार होता रहता है। तो अमेरिका के हवाई द्वीप स्थित किलाऊ जो है संसार का सबसे सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी है। भूमध्य सागर में सिसिली के उत्तर में लिपारी द्वीप पर स्थित स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है। अब प्रसुप्त ज्वालामुखी, तो ये प्रसुप्त ज्वालामुखी वे ज्वालामुखी हैं जिनमें पिछले कुछ समय से उद्गार नहीं हुआ है, लेकिन भविष्य में उद्गार होने की संभावना है। जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका का माउंट सेंट हेलेंस प्रसुप्त ज्वालामुखी है। अब मृत ज्वालामुखी, मृत ज्वालामुखी वे हैं जिनमें प्राचीन समय में कभी उद्गार हुआ था लेकिन आगे उद्गार होने की संभावना नहीं है, तो ये मृत ज्वालामुखी होता है। इसमें देखा जाए तो पाकिस्तान का कोह सुल्तान, ईरान का दामवंद, म्यांमार का पोपा, अफ्रीका का कुलाल व किलिमंजारो, इक्वेडोर का चिम्बा चिम्बराजो ये प्रमुख हैं। प्रशांत महासागर के तटीय भागों में सर्वाधिक संख्या में सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाने के कारण इस क्षेत्र को अग्निवलय कहा जाता है। अब भूकंप देखते हैं। पृथ्वी के आंतरिक हलचलों के माध्यम से धरातल पर होने वाले कंपन को भूकंप कहते हैं। भूकंप के दौरान तीन प्रकार की तरंगें उत्पन्न होती है, पी अथवा प्राथमिक तरंगे, एस अथवा द्वितीयक और एल अथवा सतही तरंगे। पी तरंगे जो होती हैं पृथ्वी के अंदर सभी माध्यमों से होकर गुजरती हैं। एस तरंगे मात्र ठोस माध्यम से होकर गुजरती है। एल तरंगे ठोस, तरल तथा गैस तीनों माध्यम से गुजरती है। एल तरंगे सर्वाधिक विनाशकारी होती हैं। अधिकेंद्र पर पी तरंगे सबसे पहले पहुंचती हैं। समुद्र के अंदर भूकंप द्वारा उत्पन्न लहरों को सुनामी कहा जाता है। सुनामी जापानी भाषा का शब्द है। भूकंप तरंगों को सिस्मोग्राफ नामक यंत्र में मापा जाता है। भूकंपों को मापने के लिए रिएक्टर स्केल परिमाण के आधार पर नापता है और मर्केली स्केल तीव्रता के आधार पर मापती है तथा रॉसी फेरल स्केल का प्रयोग किया जाता है। अब विभिन्न स्थलाकृतियाँ देखेंगे। धरातल पर पृथ्वी के अंतर्जात तथा बहिर्जात बलों के कारण विभिन्न प्रकार के स्थलाकृतियों का निर्माण हुआ है। सबसे पहले इसमें माउंटेन पर्वत है। तो पर्वत जो है धरातल का वह विशिष्ट रूप है जो सामान्य तल से ऊंचा तथा तीव्र ढाल वाला होता है और इसका शिखर संकुचित क्षेत्र वाला होता है। निर्माण के आधार पर पर्वत चार प्रकार के होते हैं। इसमें फर्स्ट है अवरोधी अथवा ब्लॉक पर्वत। तो ब्लॉक पर्वत का निर्माण तनाव अथवा खिंचाव की शक्तियों के कारण होता है। वासजेस पर्वत जो फ्रांस में है, ब्लैक फॉरेस्ट जर्मनी में और सॉल्ट रेंज पाकिस्तान में, ये सभी ब्लॉक पर्वत के प्रमुख उदाहरण हैं। अवशिष्ट पर्वत, अवशिष्ट पर्वत का निर्माण चट्टानों के अपरदन के परिणाम स्वरूप होता है। भारत की विंध्याचल, नीलगिरी, पारसनाथ, राजमहल की पहाड़ियाँ, स्पेन की सियरा नेवादा तथा अमेरिका की गैसा एवं बूटे जो है घर्षित पर्वत के उदाहरण हैं। अब देखते हैं मोड़दार अथवा वलित पर्वत। मोड़दार पर्वत का निर्माण पृथ्वी की आंतरिक शक्तियों के कारण पृथ्वी की सतह पर चट्टानों के मुड़ने से होता है।
भारत का हिमालय, रूस का यूराल, उत्तर अमेरिका का रॉकी, दक्षिण अमेरिका का एंडीज मोड़दार पर्वत के उदाहरण हैं। भारत का अरावली पर्वत विश्व का सबसे पुराना वलित पर्वत माना जाता है। अरावली की सबसे ऊंची चोटी माउंट आबू के निकट गुरु शिखर है। एंडीज पर्वत श्रेणी विश्व की सबसे लंबी श्रेणी लगभग बहत्तर सौ किलोमीटर है। पिरेनीज पर्वत फ्रांस और स्पेन के मध्य सीमा बनाता है पिरेनीज पर्वत। अब देखेंगे विश्व की प्रमुख पर्वत श्रेणियाँ और उसके सर्वोच्च बिंदु। तो कार्डिलेरा डी लॉस एंडीज कहाँ है? पश्चिमी दक्षिणी अमेरिका में, और एकांकागुआ इसकी सर्वोच्च बिंदु है। रॉकी पर्वत श्रेणी पश्चिमी उत्तरी अमेरिका में है और माउंट एल्बर्ट जो है इसका सर्वोच्च बिंदु है। हिमालय, काराकोरम, हिंदू कुश ये दक्षिण मध्य एशिया में स्थित है और माउंट एवरेस्ट इसमें सर्वोच्च बिंदु है। ग्रेट डिवाइडिंग रेंज पूर्वी ऑस्ट्रेलिया में है और कोसियुस्को यहाँ की उस सर्वोच्च बिंदु है। ट्रांस अंटार्कटिका पर्वत जो है अंटार्कटिका में है और विंसन मैसिफ यहाँ की सर्वोच्च बिंदु है। तिएन शान दक्षिण मध्य एशिया की है और ये पीक पोबेडू यहाँ की सबसे ऊंची बिंदु है। अल्टाई माउंटेन्स मध्य एशिया में है, बेलुखा इसकी सर्वोच्च बिंदु है। यूराल पर्वत श्रेणी मध्य रूस में है, नैरोडनाया इसका सर्वोच्च बिंदु है। कमचटका श्रेणी पूर्वी रूस में है। कल्यूचेवकाया सोपका इसका उच्च सर्वोच्च बिंदु है। एटलस पर्वत उत्तरी पश्चिमी अफ्रीका में है और टाइब कल इसका सर्वोच्च बिंदु है। बरखोयास्क जो है पर्वत पूर्वी रूस में है। मासखाया इसका ऊंची चोटी है। और पश्चिमी घाट पश्चिमी भारत में है। अनाईमुड़ी इसकी सर्वोच्च बिंदु है। सियरा माद्रे ओरिएंटल ये मेक्सिको में है। पोटोसी सर्वोच्च बिंदु है। जाग्रोस पर्वत श्रेणी ईरान में है और देना यहाँ पे कास मस्तान भी इसका नाम है, सर्वोच्च बिंदु है। एल्बुर्ज जो है ईरान में है। दामवंत इसकी सर्वोच्च बिंदु है। स्कैंडिनेवियन रेंज जो है पश्चिमी नॉर्वे में है और गल गैल गैल्ठोपिजेन इसका सर्वोच्च बिंदु है। ड्रांकेन्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में है। टोआना एंटलेनियाना ये इसका सर्वोच्च बिंदु है। काकेसस रूस में है। अल्ब्रुस इसकी सबसे सर्वोच्च बिंदु है। अलास्का, अलास्का श्रेणी अलास्का संयुक्त राज्य अमेरिका में है और माउंट मैकिनले इसकी सर्वोच्च बिंदु है। कास्केट रेंज जो है संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा में है। माउंट रेनियर इसका सर्वोच्च बिंदु है। एपेनाइन इटली में है। कोर्नो ग्रैंडे इसकी सर्वोच्च बिंदु है। अपलेशियंस पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका अमेर में है।
और ये माउंट मिचेल यहाँ की सर्वोच्च बिंदु है। आल्प्स जो है मध्यवर्ती यूरोप में है, मोंट ब्लैक इसकी सर्वोच्च बिंदु है। अब पठार देखते हैं। पठार जो है ये पृथ्वी तल का विशिष्ट रूप है जो सामान्य तल से ऊंचा होता है, परंतु इसका शीर्ष भाग सपाट होता है। संयुक्त राज्य अमेरिका का पीडमंट पठार, दक्षिण अमेरिका का पैटागोनिया पठार पर्वत पदीय पठार का उदाहरण है। भारत का छोटा नागपुर और रामगढ़ तथा संयुक्त राज्य अमेरिका का ओजार्क पठार जो है गुंबदाकार पठार के प्रमुख उदाहरण है। अब घास के मैदान देखेंगे। उष्णकटिबंधीय घास का दो तरह का होता है, उष्णकटिबंधीय घास का मैदान और शीतोष्ण। तो पहले देखेंगे उष्णकटिबंधीय घास के मैदान को। उष्णकटिबंधीय घास के मैदान भूमध्य रेखीय प्रदेश के उत्तर व दक्षिण में लगभग 10 डिग्री सेल्सियस से 25 डिग्री अक्षांशों के मध्य विस्तृत है। इस घास के मैदान को अफ्रीका में सवाना, वेनेजुएला व कोलंबिया में Llanos, Brazil, Paraguay, Argentina, Uruguay में कैंपास तथा दक्षिण अफ्रीका में पार्कलैंड कहते हैं। शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान, ये घास के मैदान 30 डिग्री से 45 डिग्री अक्षांशों के मध्यवर्ती भागों में पाया जाता है। इस घास के मैदान को संयुक्त राज्य अमेरिका व कनाडा में प्रेयरी, अर्जेंटीना में अर्जेंटीना, उरुग्वे, ब्राजील में पंपास कहते हैं, दक्षिण अफ्रीका में वेल्ड कहते हैं, यूरेशिया में स्टेपिस तथा ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स इसको कहा जाता है। अब देखेंगे महाद्वीप और प्रमुख प्रायद्वीप। संपूर्ण पृथ्वी के स्थल भाग को सात महाद्वीपों में विभाजित किया गया है। ये सात महाद्वीप हैं एशिया, यूरोप, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका। अब देखेंगे एशिया महाद्वीप। एशिया विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है और एशिया महाद्वीप विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या वाला महाद्वीप भी है। एशिया महाद्वीप में विश्व की लगभग 60 परसेंट जनसंख्या निवास करती है। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप अरब प्रायद्वीप है। मध्य एशिया स्थित तिब्बत का पठार ये 25 लाख वर्ग किलोमीटर है। ये तिब्बत का पठार विश्व का सर्वाधिक विस्तृत पठार है। एशिया महाद्वीप में चीन विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश है और एशिया की सबसे लंबी नदी यांगसी नदी है। एशिया में स्थित बैकाल झील विश्व की प्राचीनतम तथा गहरी झील है। इसकी गहराई 1620 मीटर है। कैस्पियन सागर विश्व की सबसे बड़ी झील है, तीन लाख इकहत्तर हजार किलोमीटर में यह फैला हुआ है। आंतरिक सागर भी है ये। एशिया महाद्वीप को मौसिन राम मेघालय भारत में है। ये विश्व का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है। यहाँ औसत वार्षिक वर्षण वाला ये क्षेत्र है। सेंट पीटर्सबर्ग लेनिनग्राद से व्लादिवोस्टोक जाने वाला जो ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग है, ये एशिया का सबसे बड़ा रेल मार्ग है और इसकी लंबाई 9332 किलोमीटर है। स्वेज नहर, स्वेज नहर लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ती है। बरखोयास्क साइबेरिया में है। ये एशिया का सर्वाधिक ठंडा स्थान है। Minus sixty seven point आठ एट डिग्री सेल्सियस यहाँ पे तापमान रहता है। लाओस, थाईलैंड, म्यांमार को स्वर्ण, स्वर्णिम त्रिभुज के अंतर्गत आते हैं। अब देखते हैं एशिया के प्रमुख, एशिया महाद्वीप के प्रमुख देशों की मुद्रा और उनकी राजधानियाँ। सिंगापुर डॉलर है मुद्रा, सिंगापुर इसकी राजधानी है। हांगकांग का विक्टोरिया राजधानी है, डॉलर मुद्रा है। ब्रुनेई का बंदर सेरी राजधानी है, बंदर सेरी बेगावन डॉलर मुद्रा है। गुआम का अगाना है, डॉलर मुद्रा है। ताइवान का राजधानी ताइपे है, डॉलर मुद्रा है। सीरिया, सीरिया की राजधानी दमिश्क है, पाउंड है मुद्रा। साइप्रस की राजधानी निकोसिया है, यूरो। इराक की राजधानी बगदाद है, दिनार इसकी मुद्रा है। कुवैत की राजधानी कुवैत सिटी है, दिनार। जॉर्डन की राजधानी अम्मान है। बहरीन की राजधानी मनामा है और दिनार ही इसकी मुद्रा है। ओमान, ओमान की राजधानी मस्कट है और रियाल मुद्रा है। कतर की राजधानी दोहा, रियाल मुद्रा है। कंबोडिया का नोमपेन मुद्रा रियल। यमन की साना मुद्रा रियाल। सऊदी अरब रियाद है इसकी राजधानी और रियाल मुद्रा है। भारत का नई दिल्ली रुपया मुद्रा है। नेपाल का काठमांडू और रुपया इसकी मुद्रा है। पाकिस्तान का इस्लामाबाद रुपया मुद्रा है। श्रीलंका का कोलंबो रुपया मुद्रा है। मालदीव का माले रुफिया इसका मुद्रा है। इंडोनेशिया, इंडोनेशिया का जकार्ता और रुपया मुद्रा है। उत्तर कोरिया प्योंगयांग राजधानी है, वोन इसकी मुद्रा। दक्षिण कोरिया सियोल है और वोन क्या है, इसकी मुद्रा है। किर्गिस्तान जो है बिश्केक है, सोम इसकी मुद्रा है। उज्बेकिस, उज्बेकिस्तान जो है ताशकंद है और सोम इसकी मुद्रा है। इजराइल जेरूसलम न्यू सेकेल इसकी मुद्रा है। अफगानिस्तान काबुल अफगानी मुद्रा है। कजाकिस्तान नूर सुल्तान है इसकी राजधानी और टेनगे इसकी मुद्रा है। चीन में बीजिंग राजधानी है और युआन मुद्रा है। जापान का टोक्यो और येन इसकी मुद्रा है। तुर्की का तुर्की अंकारा इसकी राजधानी, लीरा मुद्रा है इसकी। तुर्कमेनिस्तान अश्गाबात मनात मुद्रा है। ताजिकिस्तान दुशांबे है राजधानी, सोमोनी मुद्रा है। बांग्लादेश ढाका टक्का इसकी मुद्रा है। भूटान थिम्बू न्यूलग्रटम जो इसकी मुद्रा है। म्यांमार का नेपिता या नबिता और इसकी मुद्रा है क्यात। मलेशिया कुआलालंपुर इसकी राजधानी है, रिंगित इसकी मुद्रा है। मंगोलिया का उलान बटोर तुगरिक मुद्रा है। लाओस का वियंतियान और न्यूकी पलाव इसकी मुद्रा है। वियतनाम का हनोई डोंग इसकी मुद्रा है। संयुक्त राज्य अमेरिका अबू धाबी और दिरहम मुद्रा है। मकाऊ मकाऊ इसकी है, पटाखा मुद्रा है। फिलीपींस का मनीला है और पीसो इसकी मुद्रा है। अब आगे देखते हैं ओशिनियाई के प्रमुख देशों की मुद्रा और राजधानी। तो राजधानी देख लेते हैं, सबकी मुद्रा डॉलर ही है। तो फिजी की राजधानी सुवा है, न्यूजीलैंड का वेलिंगटन है, नॉर्वे का यारेन है, ऑस्ट्रेलिया का कैनबरा है, तुवालू, फुनाफुटी, माइक्रोनेशिया, पालिकर, सोलोमन द्वीप समूह का होनियारा, मार्शल द्वीप का मजूरो, किरीबाती का किरीबाती का तरावा राजधानी है, तरावा। पलाऊ का नेगेरलू मंड इसकी राजधानी है, डॉलर मुद्रा है। और फ्रेंच पोलिनेशिया का पापीते है, फ्रैंक इसकी मुद्रा है। न्यू कैलेडोनिया नोमिया है, इसकी राजधानी फ्रैंक मुद्रा है। टोंगा नुको अलाफा पांग इसकी मुद्रा है। वनुआतु का पोर्ट विला वातु मुद्रा है। Papua New Guinea Port Moresby कीना मुद्रा है। समोआ का एपिया ताला मुद्रा है। अब देखते हैं यूरोप महाद्वीप। यूरोप महाद्वीप का क्षेत्रफल की दृष्टि से सात महाद्वीपों में छठा स्थान है। एशिया तथा यूरोप महाद्वीप को काकेशस और यूराल पर्वत अलग करते हैं। यूरोप महाद्वीप में इक्यावन देश हैं। लंदन यूरोप महाद्वीप का सबसे बड़ा नगर है। विश्व का सबसे बड़ा म्यूजियम ब्रिटिश म्यूजियम लंदन में है। यूरोप महाद्वीप की सबसे लंबी नदी वोल्गा नदी है। डेन्यूब नदी के तट पर स्थित राजधानियां देख लीजिए। वियना ऑस्ट्रिया की, ब्रातिस्लावा स्लोवाकिया की, बेलग्रेड सर्बिया की तथा बुडापेस्ट हंगरी की है। इटली की गंगा पो नदी को कहा जाता है, पो नदी को। यूक्रेन को विश्व का अन्न भंडार या रोटी की डलिया कहा जाता है। यूरोप का सर्वाधिक व्यस्त अंतःस्थलीय जलमार्ग राइन नदी का जलमार्ग है। नेक्स्ट देखते हैं बेल्जियम, नीदरलैंड एवं लग्जमबर्ग बेनेलक्स से में सम्मिलित देश हैं। यूरोप एवं एशिया के सम्मिलित भूभाग को यूरेशिया कहते हैं। एंटवर्प बेल्जियम विश्व का विश्व का सबसे बड़ा हीरा व्यापार केंद्र है। बेल्जियम एंटवर्प में है विश्व का सबसे बड़ा हीरा व्यापार केंद्र। पूर्वी यूरोप को हरित यूरोप या कृषक यूरोप कहते हैं। यूनाइटेड किंगडम को फ्रांस से इंग्लिश चैनल अलग करती है। यूरोप का खेल का मैदान स्विट्जरलैंड को कहते हैं खेल का मैदान। अब देखेंगे यूरोप महाद्वीप के प्रमुख देश, राजधानी और उसकी मुद्रा। तो लग्जमबर्ग राजधानी लग्जमबर्ग है, यूरो मुद्रा है। बेल्जियम ब्रुसेल्स यूरो मुद्रा, फ्रांस पेरिस यूरो मुद्रा, स्विट्जरलैंड बर्न स्विस फ्रैंक इसकी मुद्रा है। आयरलैंड का डबलिन यूरो मुद्रा है। माल्टा वालेटा यूरो मुद्रा है। ग्रेट ब्रिटेन लंदन इसकी मुद्रा पाउंड है। लाटविया रीगा है इसकी राजधानी, यूरो मुद्रा है। रूस का मॉस्को है, रूबल इसकी मुद्रा है। आर्मेनिया का एरेवान और आर्मेनियम ड्रैम इसकी मुद्रा है। बेलारूस का मिन्स्क राजधानी है, रूबल मुद्रा है। मेसिडोनिया का स्कोपजे और दिनार मुद्रा है। सर्बिया का बेलग्रेड है, दिनार मुद्रा है। स्लोवेनिया स्लोवेनिया का लजुबजाना यूरो मुद्रा है। बोस्निया हर्जेगोविना सराजवे और परिवर्त मार्क इसकी मुद्रा है। क्रोएशिया का जागरेव कुना इसकी मुद्रा है। डेनमार्क का कोपेनहेगन क्रोन इसकी मुद्रा है। नॉर्वे का ओस्लो क्रोन मुद्रा है। स्वीडन का स्टॉकहोम क्रोना इसकी मुद्रा है। अब नेक्स्ट देखते हैं आइसलैंड। आइसलैंड की राजधानी रेकवाजोइक है, रेकजोइक है, क्रोना मुद्रा है। सैन मारिनो सैन मारिनो राजधानी है, यूरो मुद्रा है। इटली की रोम यूरो मुद्रा, स्पेन मैड्रिड यूरो मुद्रा, पुर्तगाल लिस्बन यूरो मुद्रा, जर्मनी बर्लिन यूरो मुद्रा, यूनान का एथेंस है, यूरो इसकी मुद्रा है। लिथुआनिया का विलिनियस यूरो मुद्रा, फिनलैंड का हेलसिंकी यूरो मुद्रा, नीदरलैंड का एम्स्टर्डम यूरो मुद्रा, ऑस्ट्रिया ऑस्ट्रिया का वियना यूरो मुद्रा, बुल्गारिया का सोफिया लेव मुद्रा है, लेव। पोलैंड का पोलैंड का राजधानी है वारसा, जोलोती इसकी मुद्रा है। हंगरी का बुडापेस्ट फ्रोनरिट इसकी मुद्रा है। यूक्रेन का कीव हरिवनिया इसकी मुद्रा है। चेक गणराज्य का प्राग कोरुना मुद्रा है। रोमानिया का बुखारेस्ट लिव मुद्रा है। अजरबैजान बाकू मनात मुद्रा है। जॉर्जिया का तिब्लिसी लारी मुद्रा है। अल्बानिया का तिराना लेक मुद्रा है। स्लोवाक गणराज्य का ब्रातिस्लावा यूरो इसकी मुद्रा है। जर्मनी और फ्रांस के बीच के रेखा को मैगिनॉट रेखा कहते हैं। अब उत्तरी अमेरिका देखेंगे। विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप जो है उत्तरी अमेरिका महाद्वीप है और उत्तरी अमेरिका में कुल तेईस देश हैं। अलास्का में स्थित देनाली इसका देनाली जो है उत्तरी अमेरिका का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। पहले इसका नाम था माउंट मैकिनले। इसकी ऊंचाई है छः हज़ार एक सौ नब्बे मीटर। मैक्सिको की खाड़ी में चलने वाले चक्रवात को हरिकेन और टॉर्नेडो कहा जाता है। डेट्रॉयट संयुक्त राज्य अमेरिका का मोटर कार उद्योग का प्रमुख केंद्र है।
सॉफ्टवेयर तथा कंप्यूटर के उद्योग के लिए सिलिकॉन वैली सैन फ्रांसिस्को मशहूर है। गन्ने का प्रमुख उत्पादन होने के कारण क्यूबा को चीनी का कटोरा कहते हैं। न्यूयॉर्क को नगरों का नगर कहा जाता है। विश्व में सर्वाधिक चांदी उत्पादन करने वाला देश जो है मैक्सिको है। उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की ग्रेट सेल ग्रेट लेक्स में शामिल पांच झीलें कौन कौन है? Superior, Huron, Michigan, Erie, Ontario. Niagara जलप्रपात कनाडा एवं संयुक्त राज्य अमेरिका की सीमा पर स्थित है। लॉस एंजल्स जो नगर है ये कैलिफोर्निया में है। फिल्म उद्योग के लिए विश्वविख्यात है। कनाडा के क्यूबेक को देश के अंदर देश की संज्ञा दी गई है। अब देखेंगे उत्तरी अमेरिका और कैरेबियन सागरीय देशों की मुद्रा और राजधानियाँ। ठीक है, तो कनाडा की राजधानी ओटावा है, सबकी डॉलर मुद्रा है डॉलर। सेंट विंसेंट एवं ग्रेनेडाइंस राजधानी है किंग्सटाउन, डॉलर मुद्रा है। बरमूडा का हैमिल्टन डॉलर मुद्रा है। बहामास का नसाउ डॉलर मुद्रा है। जमैका का किंगस्टन डॉलर मुद्रा है। बारबाडोस का ब्रिज टाउन डॉलर मुद्रा है। बेलीज का बेलमोपान डॉलर मुद्रा है। ग्रेनाडा का सेंट जॉर्ज डॉलर मुद्रा है। ग्वाटेलोप का बरसे तेरे और डॉलर जो है इसकी मुद्रा है, सॉरी यूरो है। ग्वाटेलोप का डॉलर नहीं यूरो मुद्रा है। ठीक है, यूरो इसकी मुद्रा है। क्यूबा, क्यूबा की राजधानी हवाना है, पिसो इसकी मुद्रा है। डोमिनियन गणतंत्र सेंट डोमिंगो पिसो मुद्रा है। मैक्सिको का मैक्सिको सिटी पिसो मुद्रा है। कोस्टारिका का सैन जोन्स कोलन मुद्रा है। अल सल्वाडोर सान सल्वाडोर इसकी राजधानी है और डॉलर मुद्रा है। ग्वाटेमाला ग्वाटेमाला सिटी इसकी राजधानी है और क्वार्टजाल इसकी मुद्रा है। निकारागुआ का मानागुआ है, न्यू कोर्डावा इसकी मुद्रा है। नीदरलैंड एंटिल्स का विलेमस्टर्ड ये इसकी राजधानी और गिल्डर मुद्रा है। होंडुरास का तेगुसिगल्पा इसकी राजधानी है और लेम्पीरा इसकी मुद्रा है। एंटीगुआ तथा बरबुडा इसकी सेंट जॉस जॉन्स जो है राजधानी है, डॉलर मुद्रा है। पनामा का पनामा सिटी बालबोआ इसकी राजधानी है। हैती का हैती का हो जाएगा पोर्ट ओ प्रिंस राजधानी है और गोडे इसकी मुद्रा है। ग्रीनलैंड का नुक राजधानी है और क्रोन इसकी मुद्रा है। संयुक्त राज्य अमेरिका का वाशिंगटन डीसी और डॉलर मुद्रा है। अब हम लोग देखेंगे दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप। दक्षिणी अमेरिकी दक्षिण अमेरिका जो है विश्व का चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप है। इस महाद्वीप का आकार त्रिभुजाकार है। विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित राजधानी लापाज बोलिविया की है। अमेजन नदी दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप की सबसे बड़ी नदी है। अमेजन नदी को विश्व की सबसे चौड़ी और विशाल धनराशि की जल राशि की नदी कहते हैं। तो अमेजन नदी विश्व की सबसे चौड़ी नदी है और विशाल जल राशि की ये नदी है। विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी जो है ओजेस डेल सलाडो है, छः हजार आठ सौ तिरानवे मीटर इसकी ऊंचाई है और चिली एवं अर्जेंटीना के सीमा पर स्थित है। अर्जेंटीना का हृदय पंपास को कहा जाता है। अर्जेंटीना में गेहूं की चंद्राकार पेटी स्थित है। ब्राजील दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश है। फजेंटा ब्राजील के कहवा बगानों को कहा जाता है। सेंटोस जो है बंदरगाह विश्व का कहवा बंदरगाह कहा जाता है। पेटागोनिया मरुस्थल दक्षिण अमेरिका का शीतोष्ण मरुस्थल है। बोलीविया और पराग्वे दक्षिण अमेरिका के दो स्थल अवरुद्ध देश हैं। अब दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के प्रमुख देशों की मुद्रा और उसकी राजधानियां देखते हैं। गुआना का जॉर्ज टाउन डॉलर मुद्रा है। Trinidad Tobago Port of Spain इसकी राजधानी डॉलर मुद्रा है। कोलंबिया का बोगोटा पीसो मुद्रा है। चिली का सैंटियागो पीसो मुद्रा है। उरुग्वे का मोंटेवीडियो राजधानी है, पीसो मुद्रा है। सूरीनाम पराम्बा परामारिबो है, डॉलर मुद्रा है। पेरू का लीमा न्यू सोल इसकी मुद्रा है। ब्राजील का ब्रासीलिया रियल मुद्रा है। बोलीविया का लापाज बोलीवियानो इसकी मुद्रा है। पराग्वे का असनस्यान राजधानी है, गुआरानी इसकी मुद्रा है। इक्वेडोर का क्यूटो डॉलर मुद्रा है। अर्जेंटीना का ब्यूनस आयर्स पेसो मुद्रा है। वेनेजुएला का काराकास ओलिवर इसकी मुद्रा है। अब हम लोग अफ्रीका महाद्वीप देखेंगे। अफ्रीका महाद्वीप को भविष्य का महाद्वीप कहा जाता है। अफ्रीका महाद्वीप क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। निग्रिटो इस महाद्वीप के मूल निवासी हैं। अफ्रीका महाद्वीप के पश्चिम में अटलांटिक महासागर और पूर्व में हिंद महासागर है। जिब्राल्टर जलसंधि अफ्रीका महाद्वीप मोरक्को को यूरोप महाद्वीप से अलग करती है, स्पेन से अलग करती है। तो अफ्रीका महाद्वीप को यूरोप महाद्वीप से पृथक जिब्राल्टर महासंधि करती है और यहाँ पे देश मोरक्को और स्पेन है। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील जो है विक्टोरिया झील है। विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी का उद्गम स्थल जो है विक्टोरिया झील है। आसवान बांध नील नदी पर बना है। पोर्ट सईद बंदरगाह स्वेज नहर के उत्तरी छोर पर और पोर्ट स्वेज बंदरगाह दक्षिणी छोर पर स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा मरुस्थल तिरानवे लाख वर्ग किलोमीटर है, अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। कालाहारी मरुस्थल अफ्रीका में स्थित है। घाना को गोल्ड कोस्ट के नाम से भी जाना जाता है। अंध महाद्वीप अफ्रीका महाद्वीप को कहते हैं। हॉर्न और अफ्रीका में शामिल देश है सोमालिया, इथियोपिया, इरिट्रिया और जिबूती। दक्षिण सूडान संयुक्त राष्ट्र संघ का एक सौ तिरानवा सदस्य देश है दक्षिण सूडान। अब देखेंगे अफ्रीका महाद्वीप के प्रमुख देशों की मुद्रा और उसकी राजधानी। मेडागास्कर मालागासी, इसकी राजधानी अंताननरिवो है, एरी अरी इसकी मुद्रा है। गिनी का को, कोनाक्री, कोस्ट आइवरी the coast का यामोउस्क्रो इसकी राजधानी है। कोमोरस मोरोनी है इसकी राजधानी। बुर्किना फासो की राजधानी क्वागादोगौ है। टोंगो की राजधानी लोमे है। नाइजर की राजधानी नियामी है। और मध्य अफ्रीकी गणराज्य की राजधानी बांगुई है, फ्रैंक इसकी मुद्रा है। बुरुंडी गीतेगा राजधानी है, फ्रैंक मुद्रा है। कैमरून का याओंडे राजधानी है, फ्रैंक मुद्रा है। जिबूती का जिबूती राजधानी है, फ्रैंक मुद्रा है। रवांडा का किगाली राजधानी फ्रैंक मुद्रा है। कांगो का ब्राज़विले राजधानी है, फ्रैंक मुद्रा है। सेनेगल का डकार राजधानी है, वेस्ट अफ्रीकन फ्रैंक इसकी मुद्रा है। बेनिन का पोर्टो नोवो है, वेस्ट अफ्रीकन फ्रैंक इसकी मुद्रा है। गैबोन का लिब्रेविले है, फ्रैंक मुद्रा है गैबोन का। चाड का एनदजामेना इसकी राजधानी है, फ्रैंक इसकी मुद्रा है। लाइबेरिया का मोनरोविया और डॉलर इसकी मुद्रा है। माली का बमाको है राजधानी, वेस्ट अफ्रीकन फ्रैंक इसकी मुद्रा है। केन्या का नैरोबी राजधानी, शिलिंग मुद्रा है। सोमालिया का मोगादिशु शिलिंग मुद्रा। तंजानिया का डोडोमा शिलिंग मुद्रा। अल्जीरिया का अल्जीयर्स दिनार मुद्रा है। ट्यूनीसिया का ट्यूनिस दिनार मुद्रा है। लीबिया का त्रिपोली दिनार मुद्रा है। मिस्र का काहिरा पाउंड मुद्रा है। सूडान का खार्तूम पाउंड मुद्रा है। मॉरिशस का पोर्ट लुइस और इसका रुपया मुद्रा है। सेशेल्स का विक्टोरिया रुपया मुद्रा है। साओटोम का साओटोम राजधानी है, डोबरा मुद्रा है। अंगोला का लुआंडा राजधानी है, क्वांजा मुद्रा है। घाना का अकरा राजधानी है और सीडी इसका मुद्रा है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप देखिए अब। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप यह सबसे कम जनसंख्या वाला महाद्वीप है। एबेल तस्मान 1642 में और कैप्टन कुक 1770 में, में क्रमशः तस्मानिया और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की खोज की थी? तो एबेल तस्मान ने तस्मानिया की और कैप्टन कुक ने ऑस्ट्रेलिया की खोज की थी। एबोजिन्स ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी हैं। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के राज्य और उनकी राजधानी देख लेते हैं। पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की राजधानी पर्थ है। दक्षिण ऑस्ट्रेलिया की एडिलेड, न्यू साउथ वेल्स की राजधानी सिडनी है। कैनबरा की राजधानी कैनबरा, ये केंद्र शासित प्रदेश है। और उत्तर ऑस्ट्रेलिया की डार्विन है, क्वींसलैंड की ब्रिस्बेन है, विक्टोरिया की मेलबोर्न है। तस्मानिया की राजधानी होबार्ट है, तस्मानिया भी केंद्र शासित प्रदेश है। अब नेक्स्ट आते हैं, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की प्रमुख पर्वतमाला है। ऑस्ट्रेलिया की सबसे प्रमुख कृषि क्षेत्र मरे डार्लिंग घाटी है। जेकारू ऑस्ट्रेलिया में भेड़ पालन केंद्रों में काम करने वाले मजदूरों को कहा जाता है। ग्रेट बैरियर रीफ ऑस्ट्रेलिया के क्वींसलैंड राज्य के उत्तर पूर्वी तट पर स्थित है। कालगुर्ली और कुलगार्डी ऑस्ट्रेलिया के विश्वविख्यात सोने की खाने हैं। सिडनी को पर्थ से जोड़ने वाला ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेल मार्ग ऑस्ट्रेलिया का सबसे लंबा रेल मार्ग है। गिब्सन, सिम्पसन, तनामी, सैंडी एवं विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया के मरुस्थल है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को प्यासी भूमि का देश और लैंड ऑफ कंगारू भी कहा जाता है। न्यूजीलैंड खो खोज न्यूजीलैंड की खोज करी थी पुर्तगाली यात्री आबेल तस्मान ने और 1769 में कैप्टन जेम्स कुक द्वारा इसे प्रमाणित किया गया था। दक्षिण का ब्रिटेन न्यूजीलैंड को कहते हैं। न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय कीवी पक्षी जो है वो कीवी है। माउंट कुक ये 3724 मीटर ऊंचा है, ये न्यूजीलैंड का सर्वोच्च शिखर है। माओरी जो है न्यूजीलैंड की मूल निवासी है। अंटार्कटिका महाद्वीप, अंटार्कटिका प्राचीन गोंडवाना लैंड का भाग है। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का पांचवा बड़ा महाद्वीप अंटार्कटिका महाद्वीप है। अंटार्कटिका महाद्वीप दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। अंग्रेज नाविक जेम्स कुक ने अंटार्कटिका महाद्वीप की खोज की थी, किंतु वे इसकी मुख्य भूमि तक पहुंच नहीं पाए नहीं पहुंच पाए थे। फेबियन वेलिंगशॉसेन ने अंटार्कटिका महाद्वीप की मुख्य भूमि की खोज की थी। अंठानवे परसेंट हिस्सा सदैव बर्फ से आच्छादित रहने के कारण अंटार्कटिका महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप कहा जाता है। नॉर्वे निवासी एमंडसन ने दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति थे। अंटार्कटिका महाद्वीप को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप कहा जाता है। विश्व के प्रमुख पर्वत शिखर और उनकी ऊंचाई देख लेते हैं। तो पर्वत शिखर और ऊंचाई दिया है। एवरेस्ट जो है नेपाल में है, आठ हजार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट आठ छः इसकी ऊंचाई है मीटर में। ल्होत्से नेपाल में है, आठ हजार पाँच सौ सोलह मीटर ऊंचाई है। धौलागिरी भी नेपाल में आठ हजार एक सौ सड़सठ इसकी मीटर में ऊंचाई है। के टू गॉडविन ऑस्टिन भी कहते हैं, ये भारत में है, आठ हज़ार छः सौ ग्यारह इसकी ऊंचाई है। कामेट भारत चीन में स्थित है, सात हज़ार सात सौ छप्पन ऊंचाई है। और राकापोसी पाकिस्तान में सात हज़ार सात सौ अट्ठासी। गोसाई थान चीन में है आठ हज़ार चौदह। कंचनजंगा नेपाल भारत में है आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर है। मकालू नेपाल चीन में है आठ हज़ार चार सौ तिरसठ मीटर है ऊंचाई। अन्नपूर्णा नेपाल में आठ हज़ार इक्यानवे मीटर। नंगा पर्वत भारत में है आठ हज़ार एक सौ छब्बीस मीटर। नंदा देवी भारत में है सात हज़ार आठ सौ सत्रह। गेसरब्रम ये पाकिस्तान में है आठ हज़ार अड़सठ। तिरिच मीर पाकिस्तान में सात हज़ार सात सौ आठ। नामचा बरवा सात हज़ार सात सौ छप्पन है। अब देखेंगे विश्व के प्रमुख देशों के भौगोलिक उपनाम। ऑस्ट्रेलिया का land of the golden fleece, land of kangaroo, land of golden wool इसका नाम है। ओसाका जापान का पूर्व का मैनचेस्टर कहते हैं। केरल भारत में भारत का मसालों का बगीचा कहते हैं। केट केंट जो है इंग्लैंड में है, इंग्लैंड का बगीचा कहते हैं। कनाडा लिली का देश है। कोची भारत में है। अरब सागर की रानी या पूर्व का वेनिस कहा जाता है। कोरिया, कोरिया को hermit kingdom, land of morning calm, सुबह की शांति का देश कहा जाता है कोरिया को। क्यूबा को, क्यूबा को एंटीलीज का मोती, विश्व का चीनी का कटोरा कहते हैं। थाईलैंड को सफ़ेद हाथियों का देश, भूटान को लैंड ऑफ थंडरबोल्ट, जापान को सूर्योदय का देश, मिस्र नील नदी की देन, वेनिस इटली में है, क्वीन ऑफ एड्रियाटिक कहा जाता है। न्यूयॉर्क एम्पायर सिटी, गगनचुंबी इमारतों का नगर। जिब्राल्टर में भूमध्य, जिब्राल्टर को भूमध्य सागर का द्वार, जेरूसलेम को होली लैंड, फिनलैंड को हजारों झीलों का देश, नॉर्वे को मध्यरात्रि के सूर्य का देश कहा जाता है। होंग पीली नदी को चीनी, चीन का सुख कहा जाता है। रोम को इट, रोम इटली में है, इसको इटर्नल सिटी, होली सिटी, रक्तवर्ण महिला, पोप का शहर, सात पहाड़ियों का नगर, प्राचीन विश्व की सामग्री और पश्चिम का बेबीलोन कहा जाता है। सिंगापुर को पर्ल ऑफ द ओरिएंट कहा जाता है। फिलाडेल्फिया को क्वेकर सिटी, श्रीलंका को पूर्व का मोती या हिंद महासागर का मोती, जिब्राल्टर जल संधि को पिलर्स ऑफ हरक्यूलियस, नेटाल दक्षिण अफ्रीका में है, गॉर्डन प्रोविंस ऑफ दक्षिण अफ्रीका, बेल्जियम को कॉकपिट ऑफ यूरोप, म्यांमार को स्वर्णिम पैगोडा का देश कहा जाता है। सैन फ्रांसिस्को यूएसए को city of golden gate, Mumbai को सात टापुओं का नगर, पेरिस ऑफ नॉर्थ को संसार का रोटी भंडार अमेरिका में है, अमेरिका भी कहा जाता है।
लहासा तिब्बत को फॉरबिडन सिटी, त्रिस्तान डी कुन्हा को संसार का निर्जनतम द्वीप कहा जाता है और बहरीन जो है मोतियों का द्वीप, नॉर्वे सूर्यास्त का देश और पेरिस जो है फ्रांस में है, विश्व की जन्नत कहा जाता है। अब महाद्वीप और सबसे ऊंचा पर्वत देख लीजिए। एशिया का माउंट एवरेस्ट है सबसे ऊंचा पर्वत, अफ्रीका का माउंट एवरेस्ट, यूरोप का, यहाँ अफ्रीका का देख लीजिए, अफ्रीका का माउंट किलिमंजारो है, ठीक है, सबसे ऊंचा पर्वत किलिमंजारो है। यूरोप का माउंट अल्ब्रूस है, दक्षिणी अमेरिका का ओजस डेल सलाडो है, ऑस्ट्रेलिया का माउंट कोस्कियुस्को है, अंटार्कटिका का विंसन मैसिफ है और उत्तर अमेरिका का माउंट मैकिनले या डेनाली है। सबसे लंबी नदी महाद्वीप देख लीजिए, अमेजन दक्षिणी अमेरिका की सबसे लंबी नदी है, वोल्गा यूरोप की, यांगसी एशिया की, मिसौरी जो है उत्तर अमेरिका की, मर्रे जो है ऑस्ट्रेलिया की और ओनिक्स जो है अंटार्कटिका की है। गहनतम बिंदु और महाद्वीप देखते हैं। ऑस्ट्रेलिया का गहनतम बिंदु आयर झील है, एशिया का मृत सागर है, विश्व का ये सबसे मृत सागर है गहनतम बिंदु। अफ्रीका का असल झील है, यूरोप का कैस्पियन सागर है और उत्तरी अमेरिका का मृत घाटी डेथ वैली जिसे कहते हैं, अंटार्कटिका का डेनमैन ग्लेशियर है। अब विश्व की प्रमुख जनजातियां और उनसे संबंधित क्षेत्र देख लेते हैं। अरब की जनजाति बद्दू है, कांगो बेसिन की पिग्मीज है, उत्तरी अमेरिका की रेड इंडियंस हैं, कालाहारी मरुस्थल बोत्सवाना की बुशमैन है, ग्रीनलैंड एवं कनाडा की एस्किमो है, टुंड्रा प्रदेश की याकू है, जापान का आइनू है और पूर्वी अफ्रीका का मसाई है, केन्या का, ब्राजील बोरो, न्यू गिनी का पापुआंस, मलेशिया का सेमांग, न्यूजीलैंड का माओरी, साइबेरिया का युकागिर, मध्य एशिया का किर्गिज, मध्य अफ्रीका का निग्रो और श्रीलंका का वेदा और दक्षिण अमेरिका का जुलू इकांथा और साइबेरिया का तातार या तारतार है। ये सभी हैं। और प्रमुख जनजातियां और उनके आवास देख लीजिए। यूर्त, यूर्त जो है किर्गिज, कालमुक एवं कजाक द्वारा पशुओं की खालों से निर्मित अस्थायी आवास होता है। तीपी रेड इंडियनों द्वारा निर्मित आवास है। क्राल जो है मसाई, काफिर एवं जुलू द्वारा घास से निर्मित आवास है। इग्लू एस्किमो जनजातियों द्वारा बर्फ से निर्मित आवास है। और इजबा उत्तरी रूस के ग्रामीण क्षेत्रों में तिकोना मानव निर्मित आवास है। विश्व के प्रमुख औद्योगिक नगर देखते हैं। ओसाका लोहा इस्पात सूती वस्त्र से संबंधित है। नगोया सूती वस्त्र जहाज निर्माण से, हवाना सिगार से, और काल, ढाका जो है कालीन उद्योग के लिए, कोबे है लोहा इस्पात के लिए, वेलिंगटन डेयरी उद्योग के लिए, बेलफास्ट जहाज निर्माण के लिए, एसेन जो है जर्मनी लोहा इस्पात के लिए, लॉस एंजलिस जो है फिल्म पेट्रोलियम के लिए, लियोन्स फ्रांस में है सिल्क उद्योग के लिए, वेनिस जो है कांच उद्योग के लिए, बर्मिंघम लोहा इस्पात के लिए, मिलान सिल्क वस्त्र उद्योग के लिए, प्लेमाउथ जो है जहाज निर्माण के लिए, डेट्रॉयट ऑटोमोबाइल के लिए, म्यूनिख लेंस निर्माण जर्मनी में है ये लेंस निर्माण के लिए, चेलियाबिंस्क लोहा इस्पात के लिए, कंसास जो है मांस उद्योग के लिए, मुल्तान जो है मिट्टी के बर्तन के लिए, सिएटल वायुयान निर्माण के लिए, व्लादिवोस्टोक जहाज निर्माण के लिए, ग्लासगो जहाज निर्माण के लिए, क्यू इंजीनियरिंग उद्योग के लिए, पिट्सबर्ग लोहा इस्पात के लिए, फिलाडेल्फिया लोकोमोटिव के लिए, मैनचेस्टर सूती वस्त्र उद्योग के लिए, हॉलीवुड लॉस एंजलिस ये फिल्म उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। विश्व के प्रमुख मरुस्थल और उसका विस्तार देख लेते हैं। सहारा मरुस्थल, तो ये इसका विस्तार क्षेत्र है चाड, माली, नाइजर, सूडान, मिस्र, western Sahara, Morocco, Libya, Algeria, Tunisia, Mauritania, ये सभी हैं इसके। और ऑस्ट्रेलियन मरुस्थल में Great Victoria, Great Sandy, Gibson, Simpson तथा स्टुअर्ट रेगिस्तान है। अरेबियन मरुस्थल में देखें तो सऊदी अरब, इसका विस्तार है Saudi Arab, Iraq, Kuwait, Qatar, Yemen, ये सभी में। गोबी मंगोलिया और चीन में है। कालाहारी बोत्सवाना अफ्रीका में है। तकला मकान सिक्यांग चीन में है। सोनोरन संयुक्त राज्य अमेरिका तथा मैक्सिको में है। नामीबिया नामीबिया में। कराकुम जो है तुर्कमेनिस्तान में। थार जो है उत्तर पश्चिमी भारत तथा पाकिस्तान में। अटाकामा उत्तरी चिली में। काजिलकुम उज्बेकिस्तान तथा कजाकिस्तान में है। दस तेलुट पूर्वी ईरान में है। मोजावे दक्षिण कैलिफोर्निया यूएसए में। दस सीतो दे सेचुरा ये है उत्तरी पश्चिमी पेरू में। पेटागोनिया अर्जेंटीना में है। विश्व के प्रमुख विनिर्माण उद्योग देखते हैं। रेशमी वस्त्र उद्योग चीन, भारत, जापान, रूस, फ्रांस में। सूती वस्त्र उद्योग चीन, भारत, ब्रिटेन, रूस। ऊनी वस्त्र उद्योग के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्रिटेन, जापान। लौह इस्पात उद्योग के लिए जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, यूक्रेन। या वायुयान निर्माण में फ्रांस है, ब्रिटेन है, रूस है, संयुक्त राज्य अमेरिका है। मोटर वाहन उद्योग में जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, इटली, फ्रांस, जर्मनी। पोत निर्माण उद्योग में संयुक्त राज्य अमेरिका, स्वीडन, जापान, जर्मनी, चीन। पोटाश उर्वरक उद्योग में संयुक्त राज्य अमेरिका, जर्मनी।
फास्फेट में, फास्फेट उर्वरक में ऑस्ट्रेलिया, संयुक्त राज्य अमेरिका। नाइट्रोजन युक्त उर्वरक उद्योग में जापान, भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका है। अब देखेंगे विश्व के प्रसिद्ध स्थल और देश। Statue of Liberty New York USA में है, डिज्नीलैंड कैलिफोर्निया यूएसए में है, व्हाइट सैंड संयुक्त राज्य अमेरिका में है, ब्लिंग्स बिलिंग्स गेट जो है लंदन इंग्लैंड में, कांस फ्रांस में, एलिसी पैलेस फ्रांस में, रेड स्क्वायर रूस में, ओरविले भारत में, Statue of Unity Gujarat Bharat में। विश्व के प्रमुख पठार और उनकी स्थिति देख लीजिए। कोलंबिया का पठार संयुक्त राज्य अमेरिका में है, दक्कन का पठार दक्षिणी भारत में है, मेडागास्कर का पठार मेडागास्कर द्वीप में है, ईरान का पठार ईरान एशिया माइनर का पठार भी इसे कहते हैं, तिब्बत का पठार हिमालय के उत्तर एवं क्यूनुल पर्वत के दक्षिण में है, मैक्सिको का पठार मैक्सिको में, ब्राजील का पठार दक्षिण अमेरिका का मध्य पूर्वी भाग में, ग्रीनलैंड का पठार अंध महासागर का उत्तरी भाग, कोलोराडो का पठार एरिजोना तथा यूटाह राज्य यूएसए में, ऑस्ट्रेलिया का पठार ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी भाग में, मेसेटा का पठार स्पेन का आइबेरियन प्रायद्वीप, मंगोलिया का पठार मंगोलिया गणराज्य में, अलास्का का पठार अलास्का कनाडा यूकोन पठार है, ग्रेट बेसिन का पठार कोलंबिया नदी एवं कोलोराडो नदी के मध्य है, बोलीविया का पठार बोलीविया के एंडीज पर्वतमाला क्षेत्र में, चियापास का पठार दक्षिणी मेक्सिको में, इंडोचीन का पठार दक्षिणी एशिया का पूर्वी प्रायद्वीप में, अबिसिनिया का पठार इथियोपिया और सोमालिया पूर्वी अफ्रीका में, अरब का पठार दक्षिण पश्चिम एशिया, अनातोलिया का पठार तुर्की में। अब देखते हैं वायुमंडल। वायुमंडल में गैसों की स्थिति देख लेते हैं। नाइट्रोजन 78.08% है, ऑक्सीजन 20.95% है, आर्गन का 0.93% है, कार्बन डाइऑक्साइड 0.036% है, नियॉन 0.002% है और क्रिप्टॉन 0.001% है, हीलियम 0.0005% है और हाइड्रोजन का 0.00005% और जेनॉन जो है 0.00009%। कार्बन डाइऑक्साइड पृथ्वी पर ग्रीन हाउस गैस प्रभाव के लिए जिम्मेदार है। ओजोन गैस समताप मंडल के निचले भाग में पृथ्वी की सतह से 15 से 35 किलोमीटर की ऊंचाई में पाई जाती है। धूल कणों के प्रकीर्णन के कारण आकाश का जो रंग है नीला दिखाई पड़ता है। अब वायुमंडलीय संरचना देख लीजिए। मंडल है और छो और ऊंचाई, तापमान और विशिष्ट तथ्य क्या है। क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल की ऊंचाई 15 किलोमीटर तक है और ध्रुवों पर ये 8 किलोमीटर तक है। ऊंचाई बढ़ने पर तापमान जो है घटता जाता है। वायु यहाँ विशिष्ट तथ्य क्या है, वायुमंडलीय घटनाएँ जैसे आंधी, वर्षा, बादल, तूफान, ये सभी क्षोभ मंडल में होते हैं। समताप मंडल 15 से 50 किलोमीटर तक है और ध्रुवों पर ये इसकी मोटाई, ध्रुवों पर मोटाई सर्वाधिक होगी। प्रारंभ में तापमान समान रहता है लेकिन 20 किलोमीटर के ऊपर जाने पर बढ़ता है। इसकी विशेषता है ओजोन गैस 15 से 35 किलोमीटर तक पाई जाती है। मध्य मंडल 50 से 80 किलोमीटर तक है। ऊंचाई के साथ इसमें तापमान में वृद्धि, सॉरी गिरावट होती है। मध्य मंडल में तापमान में गिरावट होती है। और ये विशेष तथ्य इसके हैं, ऊपरी सीमा मेसोपॉज कहलाता है। आयन मंडल 80 से 640 किलोमीटर और ऊंचाई के साथ तापमान में वृद्धि होती है। और आयन मंडल में संचार उपग्रह स्थापित होते हैं। अरोरा ऑस्ट्रेलिस और अरोरा बोरियालिस की घटनाएं यही होती है। बाह्य मंडल 640 किलोमीटर के ऊपर पाया जाता है। अब देखेंगे प्रमुख ठंडी स्थानीय पवन। नॉर्दर्न संयुक्त राज्य अमेरिका की है, नॉर्टी संयुक्त राज्य अमेरिका के है, विलीवाव अलास्का की है, पैम्पेरो अर्जेंटीना की है, पापागायो मैक्सिको की है, पुरगा जो है टुंड्रा प्रदेश की है, बाइज पूर्वी फ्रांस स्विट्जरलैंड की है, मिस्ट्रल स्पेन एवं फ्रांस का है, बुरान रूस का है, बोरा जो है एड्रियाटिक तट पे चलता है। केप डॉक्टर टेबुल ब्लॉक दक्षिण अफ्रीकी गणतंत्र के है, हबूब कहाँ की है, सूडान की है, सिस्तान पूर्वी ईरान की है, ट्रैमोटेन मध्य यूरोप की है, लेवेंडर जो है स्पेन की है। ये सभी पवनें थी। अब प्रमुख गर्म स्थानीय पवन देख लेते हैं। सिरोको ये सहारा मरुस्थल इटली में चलती है। हरमटन डॉक्टर पवन भी इसे कहते हैं, गिनी तट पे। चिनुक रॉकी पर्वत पे संयुक्त राज्य अमेरिका। फॉन आल्प्स पर्वत स्विट्जरलैंड में। ब्रिक फील्डर ऑस्ट्रेलिया में। सिमूम जो है अरब रेगिस्तान में। ब्लैक रोलर उत्तरी अमेरिका का मैदान है। गिबिला लीबिया का। खमसीन जो है मिस्र में। लेस्ट जो है मैड्रिया कनारी द्वीप पे। और चिली ट्यूनीसिया में। कोइमबैग जावा इंडोनेशिया में। सामल इराक में चलता है। नॉर्वेस्टर न्यूजीलैंड में। सांता आना दक्षिणी कैलिफोर्निया में। सामून ईरान में। लू उत्तरी भारत में। अयाला फ्रांस में। गर्म गर्मशील ये दक्षिण पूर्वी ईरान में। सोलैनो जो है दक्षिण पूर्वी स्पेन में, पोनेंटी जो है उत्तर पश्चिम भूमध्य सागर में, बर्ग दक्षिण अफ्रीका में, बागियो फिलीपींस में, सुखोवो ये रूस तथा कजाकिस्तान में होता है। अब देखेंगे जेट प्रवाह के बारे में। जेट प्रवाह का संचरण दोनों गोलार्धों में 20 डिग्री अक्षांश से ध्रुवों के बीच 7.5 से 14 किलोमीटर की ऊंचाई के मध्य होता है। शीतकाल में जेट प्रवाह अधिक प्रबल हो जाता है तथा इसका वेग ग्रीष्मकाल की तुलना में दोगुना अधिक हो जाता है। जेट प्रवाह के कारण तूफान, वर्षा, वायुमंडलीय विक्षोभ और चक्रवात एवं प्रतिचक्रवात उत्पन्न होते हैं। वाताग्र क्या होता है? जब ढलान वाली सीमा के सहारे दो विपरीत स्वभाव वाली वायु राशियाँ मिलती है तब वाताग्र का निर्माण होता है। आर्द्रता, वायुमंडल में उपस्थित जलवाष्प को वायुमंडलीय आर्द्रता कहा जाता है। ओसांग क्या है? ओसांग वायु का वह तापमान है जिस पर जल अपनी गैसीय अवस्था से तरल या ठोस अवस्था में रूपांतरित हो जाता है। संघनन वह प्रक्रिया है जिसमें जल गैसीय अवस्था से तरल अवस्था में रूपांतरित हो जाता है। ओस देखते हैं, वायु का तापमान ओसांग से नीचे गिरने पर वायु में उपस्थित जलवाष्प संघनित होकर जल की छोटी-छोटी बूंदों के रूप में पृथ्वी तल पर जमा हो जाता है, जिसे ओस कहते हैं। तुषार या पाला, पाला या तुषार तब पड़ता है जब हिमांक से ओसांग नीचे रहता है तथा अतिरिक्त जलवाष्प हिमकणों के रूप में जम जाता है। कोहरा, कोहरा जो है वायुमंडल की निचली परतों पर एकत्रित धूल धुएं के कण तथा संघनित जलकणों के कारण सतह के समीप बने धुएं के बादल के समान होते हैं। कोहरे की जो दृश्यता है एक किलोमीटर से कम होती है। अब देखेंगे जलमंडल। जलमंडल का विस्तार संपूर्ण पृथ्वी के लगभग सत्तर परसेंट भाग तीन चौथाई पर है। स्वच्छ जल या मृदु जल पृथ्वी की कुल जल राशि का मात्र तीन परसेंट है। प्रशांत महासागर विश्व का सबसे बड़ा महासागर है। समुद्री जल की औसत लवणता पैंतीस प्रति हजार होती है। विश्व में सबसे अधिक लवणता जिबूती की असल झील तीन सौ अड़तालीस परसेंट है और तुर्की की वान झील का तीन सौ तीस परसेंट में पाई जाती है। महासागर और गर्त देख लीजिए। प्रशांत महासागर में मेरियाना गर्त है ग्यारह हजार तैंतीस मीटर में मीटर है इसकी गहराई जो है। प्रशांत महासागर में मिंडनाओ जो है प्रशांत महासागर में ये भी दस हजार पाँच सौ चालीस मीटर गहरा है। टोंगा जो है प्रशांत महासागर में है। पोर्टोरिको अटलांटिक महासागर में है, पश्चिमी द्वीप समूह के पास। सुंडा जो है पूर्वी हिंद महासागर में जावा द्वीप के पास है, आठ हजार एक सौ बावन मीटर इसकी गहराई है। दक्षिणी अटलांटिक महासागर में रोमसे जो है दक्षिणी अटलांटिक महासागर है। अब देखते हैं प्रशांत महासागर की गर्म जलधाराएं, तो इसमें कौन कौन है? क्यूरोसियो, अलास्का, सुसीमा, ये सभी गर्म जलधाराएं हैं। एल नीनो जलधारा, उत्तर विषुवत रेखीय जलधारा, दक्षिण विषुवत रेखीय जलधारा, उत्तरी प्रशांत जलधारा, पूर्वी ऑस्ट्रेलिया जलधारा, प्रति विषुवत रेखीय जलधारा। प्रशांत महासागर की ठंडी जलधाराएं हम्बोल्ट या पेरुवियन जलधारा, कैलिफोर्निया जलधारा, अंटार्कटिका जलधारा, क्यूराइल जलधारा, ओखोस्टक जलधारा। अटलांटिक महासागर की गर्म जलधाराएं देखते हैं। गल्फ स्ट्रीम जलधारा, ब्राजील जलधारा, फ्लोरिडा जलधारा, इरमिंगर जलधारा, उत्तरी विषुवतीय रेखीय जलधारा, दक्षिण विषुवत रेखीय जलधारा और गिनी जलधारा। अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधारा, कनारी जलधारा, बेंगुएला जलधारा, लेब्राडोर, फॉकलैंड, पूर्वी ग्रीनलैंड जलधारा, अंटार्कटिका जलधारा, ये सभी था। अब हिंद महासागर की अस्थायी तथा गर्म जलधारा है मोजाम्बिक जलधारा, अगुलहास जलधारा, दक्षिणी विषुवत रेखीय जलधारा। हिंद महासागर की अस्थायी एवं ठंडी जलधारा ये सोमाली जलधारा है और पश्चिम ऑस्ट्रेलिया जलधारा। ज्वार भाटा देखते हैं। ज्वार भाटा सूर्य तथा चंद्रमा की आकर्षण शक्तियों के कारण सागरीय जल के ऊपर उठने एवं नीचे गिरने की प्रक्रिया को कहा जाता है। चंद्रमा का पृथ्वी के अधिक समीप होने के कारण उसकी ज्वार उत्पादन की जो शक्ति है सूर्य से लगभग दोगुनी हो अधिक है। चंद्रमा, सूर्य और पृथ्वी पूर्णिमा एवं अमावस्या को एक सीध में होते हैं, जिसके कारण इस दिन पृथ्वी पर उच्च ज्वार उत्पन्न होते हैं। चंद्रमा एवं सूर्य दोनों पक्षों की सप्तमी या अष्टमी तिथि को पृथ्वी के केंद्र पर समकोण बनाते हैं, जिससे पृथ्वी पर निम्न ज्वार की स्थिति उत्पन्न होती है। अब देखेंगे विश्व की प्रमुख नहरें और देश। तो स्वेज नहर इसमें है, ये मिस्र में है, लाल सागर और भूमध्य सागर के बीच है, जोड़ती है। पनामा नहर पनामा देश में है, प्रशांत महासागर अटलांटिक महासागर के बीच में है, वेलैंड नहर कनाडा में है, ईरी झील और ओंटारियो के बीच। ईरी नहर संयुक्त राज्य अमेरिका में है, ईरी झील एवं हडसन नदी के बीच है। सू नहर संयुक्त राज्य अमेरिका में है, सुपीरियर झील एवं ह्यूरोन झील के बीच है। कील नहर जर्मनी में है, बाल्टिक सागर एवं उत्तरी सागर के बीच है। उत्तरी सागर नहर जर्मनी में है, एम्स्टर्डम एवं उत्तरी सागर के बीच है। अब देखेंगे विश्व की प्रमुख नदियां, उद्गम स्थल और समाहित स्थल। तो सबसे लंबी नदी तो 6650 किलोमीटर नील की है, नील नदी है, और ये उद्गम स्थल विक्टोरिया झील है और मिलती कहाँ है? भूमध्य सागर में गिर जाती है। अमेजन नदी 6400 किलोमीटर लंबी है। लैगो फेरो से निकलती है और अटलांटिक महासागर में समाहित हो जाती है। यांगसी नदी 6300 मीटर है, इसकी किलोमीटर लंबाई है और तिब्बत के पठार उद्गम स्थल है, चीन सागर में समाहित हो जाती है। मिसिसिपी मिसौरी जो है इटास्का झील उद्गम स्थल है, मेक्सिको की खाड़ी से मिल जाती है। ओब इर्टिस जो है अल्टाई पर्वत से ओब की खाड़ी तक जाती है। होंग हो जो है क्यूनुल पर्वत से निकलती है और चिहली की खाड़ी से मिल जाती है। येनिसी बड़ी एवं छोटी येनिसी संगम से निकलती है और कारा सागर में मिल जाती है। कांगो जो है उत्तर पूर्वी जाम्बिया उच्च भूमि से निकलती है और अटलांटिक महासागर में मिल जाती है। आमूर जो है सिल्का एवं आरगुन में से निकलती है, सखालिन खाड़ी ओखोस्टक सागर में मिल जाती है। लीना बैकाल पर्वत से निकलती है और लपताव सागर में मिल जाती है। मैकेंजी है ग्रेट स्लेव झील ब्यूफोर्ट सागर में मिल जाती है। नाइजर नाइजर गिनी अफ्रीका से निकलती है, गिनी की खाड़ी में मिल जाती है। मेकांग जो है तिब्बत के पठार से निकलती है और दक्षिणी चीन सागर में मिल जाती है। ओल्गा वल्दाई पठार रूस से निकलती है, कैस्पियन सागर में मिल जाती है। सेंट लॉरेंस ओंटारियो झील से निकलती है, सेंट लॉरेंस की खाड़ी में मिल जाती है। ब्रह्मपुत्र जो है ये मानसरोवर झील के पास निकलती है और बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। सिंधु इसकी लंबाई है 2880 किलोमीटर और मानसरोवर झील के पास निकलती है, अरब सागर में मिल जाती है। डेन्यूब जो है ब्लैक फॉरेस्ट जर्मनी से निकलती है, काला सागर में मिल जाती है। फरात जो है ये करासू एवं मूरतसू के संगम से निकलती है और सत अल अरब में मिल जाती है। Darling great dividing range Australia से निकलती है, मरे नदी में मिल जाती है। मर्रे जो है ऑस्ट्रेलियन आल्प्स से निकलती है, दक्षिणी सागर में मिल जाती है। पराग्वे जो है मांटो ग्रोसो से निकलती है, ब्राजील पिराना नदी में मिल जाती है। यूराल दक्षिणी यूराल पर्वत रूस से निकलती है, कैस्पियन सागर में मिल जाती है। गंगा 2525 किलोमीटर इसकी लंबाई है। गोमुख गंगोत्री हिमानी से निकलती है, बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। अमू दरिया 2540 किलोमीटर है, पामिर की पामिर का पठार से निकलता है, अरल सागर में मिल जाता है। सालविन जो है तिब्बत के पठार से निकलती है, अंडमान सागर में मिल जाती है। अरकंसास रॉकी पर्वत से निकलता है, मिसिसिपी नदी में मिल जाती है। कोलोरेडो ये रॉकी पर्वत से निकलता है, कैलिफोर्निया की खाड़ी में मिल जाती है। नीपर जो है मास्को के पश्चिम से निकलती है और काला सागर रूस में मिल जाता है।
ओहियो अलेघेनी नदी से निकलती है, पेंसिल्वानिया से मिसिसिपी नदी में मिल जाती है। इरावदी माली एवं नामी नदी से निकलती है, अंडमान सागर में मिल जाती है। ऑरेंज जो है डेंकसबर्ग पर्वत से निकलती है, अटलांटिक महासागर में मिल जाती है। ओरिनिको सिएरा परिमा पर्वत पर से निकलती है, अटलांटिक महासागर में मिल जाती है। कोलंबिया रॉकी पर्वत से निकलती है, प्रशांत महासागर में मिल जाती है। डॉन जो है टूला रूस से निकलती है, एजो सागर में मिल जाता है। टिग्रिस टॉरस पर्वत तुर्की से निकलती है और ये यूफ्रेटस में मिल जाता है। यूफ्रेटस एवं टिग्रिस के संगम के बाद इन्हें सत अल अरब के नाम से जाना जाता है। अब देखते हैं विश्व के प्रमुख जल डमरू मध्य और उनसे संबंधित सागर। तो पाक जल डमरू मध्य बंगाल की खाड़ी एवं अरब सागर संबंधित है और भारत और श्रीलंका को ये अलग करता है। मलक्का जावा सागर एवं बंगाल की खाड़ी में स्थित है और ये मलाया एवं सुमात्रा को अलग करता है। बेरिंग जल संधि जो है ये आर्कटिक सागर और बेरिंग को जोड़ती है और रूस और अलास्का को अलग करती है। फ्लोरिडा जो है अटलांटिक महासागर और मेक्सिको की खाड़ी में है और क्यूबा एवं फ्लोरिडा को अलग करती है। डोवर जो है, डोवर जल संधि उत्तरा अटलांटिक महासागर और उत्तरी सागर को जोड़ती है और फ्रांस एवं ब्रिटेन को अलग करती है। जिब्राल्टर जिब्राल्टर जो है अटलांटिक महासागर एवं भूमध्य सागर यूरोप को जोड़ती है और मोरक्को एवं स्पेन, मोरक्को अफ्रीका में है और स्पेन यूरोप में, इनको अलग करती है। विश्व की प्रमुख जल संधियाँ, डोवर जल संधि फ्रांस इंग्लैंड में स्थित है, उत्तरी सागर एवं इंग्लिश चैनल को जोड़ती है। डेविस जल संधि कनाडा ग्रीनलैंड में है, अटलांटिक महासागर एवं बेफिन की सा बेफिन की खाड़ी को जोड़ती है। डेनमार्क जो है ग्रीनलैंड आइसलैंड में है, ये ग्रीनलैंड सागर एवं उत्तरी अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। पाक जल जल संधि श्रीलंका भारत में है, बंगाल की खाड़ी एवं मन्नार की खाड़ी को जोड़ती है। मलक्का जो है मलेशिया इंडोनेशिया में है, ये दक्षिण चीन सागर एवं अंडमान सागर को अलग करती है, जोड़ती है। ये दक्षिण चीन एवं अंडमान सागर को जोड़ती है। हडसन जो है ये कनाडा में है, अटलांटिक महासागर एवं हडसन की खाड़ी को जोड़ती है। बेरिंग जल संधि रूस अलास्का में है, चुक्ची सागर एवं बेरिंग सागर को जोड़ती है। लुजोन जो है ताइवान लुजोन द्वीप फिलीपींस में है, ये फिलीपींस सागर एवं दक्षिणी चीन सागर को जोड़ती है। मैगलन जो है चिली में है, अटलांटिक महासागर एवं प्रशांत महासागर को जोड़ती है। जिब्राल्टर जो है मोरक्को स्पेन में है, अटलांटिक महासागर एवं भूमध्य सागर को जोड़ती है। कोरिया दक्षिण कोरिया जापान में है, ये पूर्वी चीन एवं जापान सागर को जोड़ती है।
टॉरस जो है ऑस्ट्रेलिया न्यू गिनी में है, पापुआ की खाड़ी एवं अराफुरा सागर को जोड़ती है। फ्लोरिडा जो है क्यूबा संयुक्त राज्य अमेरिका में है और ये अटलांटिक महासागर और मेक्सिको की खाड़ी को जोड़ती है। बाब अल मंदेब जिबूती यमन में है और ये अरब सागर एवं लाल सागर को जोड़ती है। डॉर्डेनलीज जो है तुर्की में है, एजियन सागर और मरमरा सागर को जोड़ती है। बॉस ऑस्ट्रेलिया में है, दक्षिणी सागर एवं तस्मान सागर को जोड़ती है। सुशिमा जापान एवं दक्षिणी कोरिया को द, जापान एवं दक्षिण कोरिया में है। पूर्वी चीन सागर एवं जापान सागर को जोड़ती है। बासपोरस तुर्की में है, मरमरा सागर एवं काला सागर को जोड़ती है। कुक न्यूजीलैंड में है और ये तस्मान सागर एवं दक्षिणी प्रशांत महासागर को जोड़ती है। सुगारू जापान में है, प्रशांत महासागर एवं जापान सागर को जोड़ती है। सुंडा इंडोनेशिया में है, हिंद महासागर एवं जावा सागर को जोड़ती है। बेले आइले कनाडा में है, अटलांटिक महासागर एवं सेंट लॉरेंस की खाड़ी को जोड़ती है। तातार रूस में है, ये जापान सागर एवं ओखोस्टक सागर को जोड़ती है। युकाटन मेक्सिको क्यूबा में है, कैरेबियन सागर तथा मेक्सिको की खाड़ी को जोड़ती है। नॉर्थ चैनल इंग्लैंड आयरलैंड में है, ये अटलांटिक महासागर एवं आयरिश सागर को जोड़ती है। ओरोंटो अल्बानिया इटली में है, आयोनियन सागर और एड्रियाटिक सागर को जोड़ती है। फोवेक्स न्यूजीलैंड में है, प्रशांत महासागर और तस्मान सागर को जोड़ती है। मकासार इंडोनेशिया में है, सेलिबिस सागर एवं जावा सागर को जोड़ती है। हडसन जो है कनाडा में है, हडसन की खाड़ी और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। हारमुज ईरान तथा ओमान में है, ये ओमान की खाड़ी एवं फारस की खाड़ी को जोड़ती है। अब देखेंगे नदियों के किनारे स्थित विश्व के प्रमुख नगर। शिकागो, शिकागो नदी पे स्थित है संयुक्त राज्य अमेरिका में। बर्लिन जर्मनी में है, स्प्री नदी पे। ओटावा, ओटावा नदी पे स्थित है। क्यूबेक सिटी सेंट लॉरेंस नदी पे। मॉन्ट्रियल सेंट लॉरेंस नदी पे स्थित है। आसवान नील नदी पे। खार्तूम जो है नील नदी पे। काहिरा नील नदी पे। न्यूयॉर्क हडसन नदी पे स्थित है। सेंट लुइस मिसिसिपी नदी पे। बसरा सत अल अरब नदी पे स्थित है। वाशिंगटन डीसी पोटोमैक नदी पे। वारसा विस्चुला नदी पे। रोम टाइबर नदी पे। लंदन टेम्स नदी पे। पेरिस सीन नदी पे। और मॉस्को जो है मस्कवा नदी पे। बेलग्रेड डेन्यूब नदी पे। बुडापेस्ट डेन्यूब नदी पे। मैड्रिड मैंजरेस नदी पे स्थित है। लिस्बन टगस नदी पे स्थित है। डबलिन लिफे या लिफी नदी पे। प्राग बितावा नदी। बोन राइन नदी पे। अंकारा अंकारा नदी पे। डुंडी टे नदी पे। लिवरपूल मर्सी नदी पे, कोलोन राइन नदी पे स्थित है, हैमबर्ग एल्ब नदी पे, बगदाद जो है टिग्रिस नदी पे, ब्रिस्टल जो है एवान एवन नदी पे स्थित है। क्यू क्यू जो है नीपर नदी पे, लेनिनग्राड नेवा नदी पे, पर्थ स्वान पे, वियना डेन्यूब पे, टोक्यो जो है सुमीदा नदी पे, संघाई यांगटिसक्यांग नदी पे, कराकास रियो गुएरे नदी पे, ड्रेसडेन एल्ब नदी पे, लाहौर रावी नदी पे, कराची जो है सिंधु नदी पे, वोल्गोग्राड स्टालिनग्राड ओल्गा नदी पे स्थित है। रंगून जो है इरावदी नदी पे, चटगांव जो है कर्णफुली नदी पे स्थित है। देखेंगे विश्व की प्रमुख झीलें और उससे संबंधित देश। कैस्पियन सागर संबंधित देश है कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, रूस, ईरान, अजरबैजान। सुपीरियर झील कनाडा संयुक्त राज्य अमेरिका संबंधित है। ह्यूरोन है कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका में। ईरी है कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका में। ओंटारियो कनाडा एवं संयुक्त राज्य अमेरिका में। मिशिगन झील संयुक्त राज्य अमेरिका में। ग्रेट स्लेव झील कनाडा में है। विनीपेग झील कनाडा में। अथाबास्का झील कनाडा में। रेनडियर झील ये भी कनाडा में है। बैकाल झील रूस में है। लडोगा झील रूस में। ओनेगा झील रूस में। बालखस झील कजाकिस्तान में। इसिक-कुल झील किर्गिस्तान में। रुडोल्फ या तुर्काना झील केन्या इथियोपिया में। विक्टोरिया झील केन्या, युगांडा और तंजानिया में। अरल सागर झील उज्बेकिस्तान एवं कजाकिस्तान में। टंगानिका झील बुरुंडी, जाम्बिया, कांगो एवं तंजानिया में। मलावी या न्यासा झील तंजानिया, मोजाम्बिक और मलावी में। टिटिकाका बोलिविया एवं पेरू में। निकारागुआ निकारागुआ में। चाड जो झील है नाइजर और नाइजीरिया, चाड एवं कैमरून में। आयर झील ऑस्ट्रेलिया में। अब देखेंगे विश्व के प्रमुख जलप्रपात और उनसे संबंधित देश। सान साल्टो एंजिल जो है जलप्रपात वेनेजुएला में है, ये 979 मीटर इसकी ऊंचाई है। कुके नाम वेनेजुएला में है। मर्डालफोसेन नॉर्वे में है। टागफोसन नॉर्वे में है। टुगेला दक्षिण अफ्रीका में है। योसेमाइट कैलिफोर्निया यूएसए में है। डेला जो है ये ब्रिटिश कोलंबिया कनाडा में है और गवारनी जो है फ्रांस में है। तो ये कंप्लीट हो गया आपका और इस तरह विश्व का भूगोल आपका कंप्लीट हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। साथ ही अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नए नए वीडियो मिलता रहे।